हेलो एवरीवन, sk designer में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स छोटे बच्चों का afghani salwar katna और सिलना बताएंगे। आप पूरे वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप काटना और सिलना afghani salwar सीख जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम डेढ़ मीटर का कपड़ा ले लिए हैं फ्रेंड्स। अब कपड़े को इस तरह से फैला लेना है, फैला के चार फोल्ड में रख लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख लीजिए, एक दो तीन चार, दो मेरा बंद पार्ट है, दो मेरा खुला पार्ट है। तो यहाँ ऊपर से हमें दो इंच पे निशान लगा लेना है फ्रेंड्स। यहाँ पर हम इलास्टिक बैठाएंगे। अब इस निशान को सीधा एक लाइन में खींच लेना है। तो इस तरीके से हम देख लीजिए लाइन में खींच लिए हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जहां से हम निशान लगाए हैं फ्रेंड्स, वहां से हमें लंबाई ले लेना है। तो लंबाई टोटल मेरा है इक्कीस इंच, तो हम बीस इंच पे लगाएंगे निशान। मोहड़ी हम अलग से बैठाएंगे तो उसमें मेरा एक इंच आ जाएगा, इसलिए मेरा इक्कीस इंच हो जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर निशान को इस तरीके से मिला लेना है। देख लीजिए निशान लग चुका है। अब यहाँ हम कमर का बात करते हैं। तो यहाँ पर कमर मेरा है पच्चीस इंच से फिटिंग, तो हम यहाँ पर पाँच इंच लूजिंग डालेंगे। तो हम आपको दिखा देते हैं और उसका चौथाई भाग करके ले लेना है। तो यहाँ पर पच्चीस देख लीजिए मेरा फिटिंग आया है, तो इसमें हम पाँच इंच लूजिंग डाल देंगे। तो पच्चीस का आधा आ चुका है पंद्रह इंच, पंद्रह इंच का आधा ले लेंगे तो साढ़े सात इंच, इसका मेरा चौथाई भाग आ चुका है, साढ़े सात इंच पे निशान लगा लेना है। और नीचे की तरफ से भी साढ़े सात इंच पे निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर हमें आसन ले लेना है फ्रेंड्स। आसन है मेरा दस इंच पे निशान लगा लेना है। अगर आप नीचे से निशान लगाएंगे तो आठ इंच आएगा और ऊपर से लगाएंगे तो दस इंच आएगा। तो यहाँ पर इस तरह से निशान को मिला लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख लीजिए हमें दो इंच ढीला करने के लिए ले लेना है फ्रेंड्स और डेढ़ इंच हमें फिटिंग मार्जिन के लिए ले लेना है। तो हमें इस तरीके से यहाँ पर गोलाई ले लेना है फ्रेंड्स। तो छोटे बच्चों हैं तो उनको ढीला ही ढाला पसंद है, इसलिए हम दो इंच वहां पर बढ़ाए हैं और डेढ़ इंच मार्जिन के लिए लिए ले लिए हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर निशान लग चुका है फ्रेंड्स। तो यहाँ हमें फिटिंग मोड़ी रखना है पाँच इंच, तो उसका पाँच इंच और हम ले लेंगे, दस इंच हो चुका है। और यहाँ पर हम जब प्लेट्स लगाएंगे छोटे छोटे तो इसलिए हम पाँच इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लिए हैं। अब यहाँ से हम क्रॉस में निशान लगा लिए हैं फ्रेंड्स। अब हम जहाँ से निशान लगाए हैं वहां से हमें कटिंग कर लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। हम आपको खोल के भी दिखा देते हैं। यहाँ हल्के से कट लगा लेंगे। ये मेरा आधा है, आधे पे इस तरीके से हम कट लगाएंगे तो मेरा पता चल जाएगा कि यहाँ पर मेरा आधा है फ्रेंड्स।
तो यहाँ हमें डेढ़ इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे। यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेना है फिटिंग वाला। इस तरीके से देख लीजिए फ्रेंड्स, निशान लग चुका है। हम आपको खोल के भी दिखा देते हैं, तो देख लीजिए एकदम सिंपल है afghani salwar katna और सिलना फ्रेंड्स। तो आप पूरे वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप तो सीख जाएंगे पूरा कटिंग और stitching. तो कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स, अब हम आपको stitching बताते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, देख लीजिए एक पल्ला हम रख लिए हैं, उसके ऊपर एक और पल्ला ले रख लिए हैं। तो यहाँ पर हमें आसन पे अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से देख लीजिए सिलाई करने के बाद इस तरीके से आ चुका है फ्रेंड्स। तो सेम इसी तरीके से हमें इस तरफ भी कर लेना है। अगर आपका थोड़ा बहुत ज्यादा है कटिंग में तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। तो सेम इसी तरीके से यहाँ पर भी हमें आसन पे सिलाई लगा लेना है। यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, इसे हम सीधा करके दिखा देते हैं। तो कुछ इस तरीके से आ चुका है। तो यहाँ पर देख लीजिए कमर मेरा आया है चौदह इंच, तो हमें दस इंच लेना है, चार इंच हम कम ही लेंगे इलास्टिक को। यहाँ पर ढीला पकड़ने मतलब जब पहनेंगी बाबू तो तन जाएगा, इलास्टिक है। तो यहाँ पर हम एक इंच और कम कर लेंगे यहाँ पर सिलाई लगाते वक्त। टोटल मेरा नौ इंच का है। इस तरीके से पहले हम फिटिंग कर लेंगे। अब इसमें हमें पहले एक इंची पे सिलाई लगा लेना है। जितना चौड़ा मेरा इलास्टिक है उतना चौड़ा पहले एक सिलाई लगा लेना है। हम दो इंच उसमें माइनस करेंगे इसमें से, तो एक इंच यहाँ पर माइनस करेंगे, एक इंच इलास्टिक लगाने के बाद माइनस करेंगे, तो टोटल मेरा दो इंच माइनस हो जाएगा इलास्टिक में। यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, धागे को कटिंग कर लेना है। तो इसमें अब हमें लास्टिंग रख लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए हम लास्टिंग रख लिए हैं और लास्टिक पे सिलाई नहीं लगाना है फ्रेंड्स, लास्टिक के बगल में ही सिलाई लगाना है। तो इस तरीके से आप देख लीजिए हम लास्टिक के बगल में सिलाई लगा रहे हैं। अगर आप प्लास्टिक पे सिलाई लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा, तो आपका लास्टिक तनेगा नहीं। तो हम आपको दिखा देते हैं हम किस तरीके से सिलाई लगा रहे हैं फ्रेंड्स।
तो यहाँ पर तान के हम इस तरीके से सिलाई लगा लिए हैं फ्रेंड्स। अब इसे हम आपको दिखा देते हैं धागे को कटिंग करके। ये देख लीजिए कुछ इस तरीके से आ चुका है फ्रेंड्स। अब इसमें हमें एक और सिलाई लगा लेना है बीच में, तानते हुए लगाना है फ्रेंड्स। मेरा इलास्टिक एक बराबर हर कमर में, मतलब कमर पे, पूरे कमर पे ऐसा हो जाए जिस तरीके से एक तरफ रहेगा। तो सेम इसी तरीके से हम पूरे कमर पे सिलाई लगा लेंगे फ्रेंड्स इलास्टिक पर। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। एक और हम ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेंगे सेम इसी तरीके से। तो आपका कमर जितना रहेगा उसी हिसाब से चार इंच उमन से माइनस कर देना है फ्रेंड्स, तो आपका फिटिंग अच्छा आएगा कमर का। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से हमारा कमर हो चुका है फ्रेंड्स, कमर आ चुका है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम पहले प्लेट्स बैठा लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से हम प्लेट्स लगा लेते हैं, एक ही बराबर लगाना है फ्रेंड्स। इस तरीके से सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। तो देख लीजिए उसमें भी हम प्लेट्स लगाएंगे तो सेम इसी बराबर आना चाहिए। दोनों प्लेट्स एक ही बराबर लगाना है और एक ही बराबर मोहरी तैयार करना है। इस तरीके से देख लीजिए। यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड्स सिलाई लग चुका है। तो सेम देख लीजिए फ्रेंड्स, सेम बराबर है। अब इसमें हमें बकरम लेना है, इसे हम बगल में रख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर बकरम ले लिए, बकरम के लिए कपड़ा ले लिए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से पहले हमें पूरे ले लेना है जितना बकरम बराबर, और वहां पर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। सिलाई लग चुका है, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है फ्रेंड्स। अब इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। दोनों बराबर ही रहना चाहिए। अब सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, यहाँ पर भी एक सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर भी सिलाई लग चुका है। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। इसे इस तरह से सीधा कर लेना है। सीधा हो चुका है फ्रेंड्स।
तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर अच्छी तरीके से उल्टे तरफ रख लेना है इसे पहले अच्छी तरीके से सेट करके और सीधे तरफ पे सीधा लाना है। तो यहाँ पर, यहाँ पर देख लीजिए हम उल्टी तरफ रखकर सिलाई लगा रहे हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है, अभी हम सीधा रख लेंगे। तो इस तरीके से मेरा सीधा है। अब इसके ऊपर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। इस तरह बकरम को कटिंग करके निकाल देना है। तो इस तरीके से देख लीजिए। अब इसमें हमें चार सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। आप दो भी लगा सकते हैं, चार भी लगा सकते हैं, पांच भी लगा सकते हैं। तो हम इसमें चार सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से, मोड़ी तब बहुत खूबसूरत लगेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए सेम इसी तरीके से दोनों मोहड़ी को हम तैयार कर लिए हैं फ्रेंड्स। अब हम फिटिंग कर लेंगे afghani salwar को। तो यहाँ पर देख लीजिए हम फिटिंग करने के लिए सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। एक और सिलाई लगा लेना है हमें और इसे एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर एक ही सिलाई लगाए हैं और मेरा फिटिंग हो चुका है। फ्रेंड्स अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। ये देख लीजिए अफगानी से afghani salwar एकदम फिटिंग कंप्लीट तैयार हो चुका है। अगर पैर में जाएगा तो सेम इसी तरीके से आ जाएगा फ्रेंड्स। तो हम हाथ, हाथ, हम हाथ में ही दिखा देते हैं थोड़ा से, बहुत खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अच्छा लगे तो प्यारा से कमेंट जरूर करें।